प्रियागरास कुम्ब में शोधी शिमला से आयोए सुशील शर्मा जोकी कल्पवास के लिए एक महिने के लिए कुम्ब में आये हैं और आज के दिन उन्होंने सत्यनारायन की कथा सुनी उन्होंने बढ़ा है कि मास के पुण्यमा के अउसर पर जो गंगा के टेट प्रसनान कर पुण्यमा में जो गंगा तट पर पुम्ण के लिए ये कथा का आयुजन होता है सच्चा आश्रम है इसी के अंदर हम लोग ने ये सर्माजी के गवाई में ब्रत कथा का आयुजन किया आपने ही किया था हम लोक्षयोगी है और भगवान की कथा बड़ी अच्छी डंक्सि ने इसे अंदाइए और फलदाई है यह इसका बड़ा व्यूजन के लिए बड़ा लाब है इससे हुरत इक शुद्धि मांसिक शुद्धि सरीर के शुद्धि और इससे तमाम शरीक लाव क्लाबत होते हैं सभी लोग मिल करके कथा का इस आयुजन करके उसका लाप राक्त की है जैसा कि शर्मा जी ने अभी कहा ये कलपवासियों के लिए ये कथा का एक विधान रखा गया है ये जैसे सत्योग में श्री विश्णु जी की करोड़ गोड़ा ज्यादा मिलता है बनिस्बत को घर में सत्योग की कथा करने से तो ये सत्योग के नारण की कथा करने से सारे ये बहुत ही एक धार्मिक उसमें कथा है और यह कलपवासिस को मेशा अपने यहां कलपवास के उसमें करते रहते हैं और हमेशा करते हैं जिससे अपना आत्म शान्थी और उससे तपस्या में बढ़ोतरी होती रहेए सब कुछ दुख दर्ब जो भी है आपका वो मिठते हैं आप कुछ शांती मिलती है इसी का यह आई हो जिन मानों शांती के लिए जो कलबाशी है अपनी आत्मा की शांती लिए भगवान में लेन रहने के लिए जब एक महीना से हमें फूरने फूरने लगता है तो यह दूसरे और लाम के उपढ़न पर और गंगा कि सुद्विजल को पान कर करते हैं और यहां से परस्तान करते अपना परचे भश्याव शुक्ले नमटेटी तरुक्टेट जूशील शर्मा शिम्ड़ा से हुं हूँ और यहां के लिए आया हुँ आता रहता हूं और सत्य नारान की कथा ठावी हम हर साल यहां वैसे ही आयोजन करते हैं आप अपना पत्चे दीजिए मेरे धर्म पत्नी यह उमाशर्मा यह भी मेरे साथ कल पुवास में हैं हम शिम्ला से हैं